हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा कि आपका जो लाइसेंस है वो डिस्पैच हुआ है कि नहीं हुआ है, आपका स्मार्ट कार्ड जो प्रिंट हुआ है या नहीं हुआ है। तो इन दो बातों को आज हम लोग जानेंगे कि वो कैसे हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। फ़िलहाल इसका मैसेज भी आपको आता है, मैं दिखा देता हूँ कैसा मैसेज आता है। ये मैं उसके लिए बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास मैसेज नहीं आता है फिर भी आप जानना चाहते हैं कि आपका जो स्मार्ट कार्ड है वो प्रिंट हुआ है कि नहीं हुआ है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, लास्ट में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। लास्ट में इस वाले मैसेज में दोस्तों लिखा हुआ है कि योर ड्राइविंग लाइसेंस जो भी है has been dispatched with speed post. ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने ट्रैकिंग नंबर नहीं दिया हुआ है, बाकी इन्होंने ये बोल दिया है कि स्पीड पोस्ट से आपका लाइसेंस निकल चुका है, ठीक है, डिस्पैच हो चुका है। तो हमें उस नंबर को भी जानना है कि ट्रैकिंग नंबर क्या है, तो उसके लिए दोस्तों क्या करना होगा, तो चलिए बात करते हैं दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आप दो चीज़ें जान पाएंगे कि आपका स्मार्ट कार्ड प्रिंट का स्टेटस क्या है और डिस्पैच का स्टेटस क्या है। ठीक है, तो सबसे फर्स्ट दोस्तों आपको अपने क्रोम में चलना है। क्रोम अपना जो भी है ओपन कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सारथी डालना है। सारथी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों, Sarathi dot Parivahan dot G O V dot in, यहीं पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है जो भी है। देन उसके बाद दोस्तों आपको एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करना है। आप देख रहे होंगे ये वाला ऑप्शन है, इसी पे आपको क्लिक करना है। अब दोस्तों आपके सामने जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे सेम प्रोसेस दोस्तों आपको करना है। यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर जो भी हो वो यहाँ पे डाल दीजिए, मैंने यहाँ पे पहले से ही लिख रखा था। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ जो भी हो वो सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कैप्चा डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। जैसे ही आप application number, date of birth और कैप्चा डाल के सबमिट करोगे वैसे ही इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे दोस्तों आप इसको स्क्रॉल कीजिए ऊपर की ओर, तो यहाँ पे दोस्तों आपकी सारी जानकारी यहाँ पे होंगी बाकी, लेकिन हम आज पहले डिस्पैच की जानकारी आपको बता देते हैं। <clears throat> तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि इशू ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस, तो मैं यहाँ पे टिक कर देता हूँ पहले। इशू ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस का जो स्टेटस है यहाँ पे आप देख रहे होंगे। <clears throat> Printing of DL in form seven, जिसको फॉर्म सेवन भी बोलते हैं, स्मार्ट कार्ड, जो स्मार्ट कार्ड आपका होता है एटीएम की तरह वाला, तो ये कंप्लीट हो चुका है दोस्तों बाईस बारह, और जो भी डेट होगी वो यहाँ पे शो करेगा। Print smart card activated on बाईस बारह दो हज़ार बीस, मतलब जो भी आपका स्मार्ट कार्ड प्रिंट हो गया है वो बाईस बारह को एक्टिव हो चुका है, क्योंकि उसमें एक चिप लगी होती है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों नीचे आप देखेंगे यहाँ पे issue of driving licence, dispatch of the DL and PSV bag, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डिस्पैच बोल रहा है कि dispatch of the DL and PSV bag, जो भी आपका बैग वो भी जिसमें पैक होके आता है वो भी कंप्लीट हो चुका है दोस्तों बारह चौबीस बारह को, ठीक है। तो चौबीस बारह को मेरा जो डीएल है वो डिस्पैच हो चुका है। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो कि मेरा जो डीएल है वो डिस्पैच हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आपको जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप और भी देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि driving licence has been dispatched, मतलब जो लाइसेंस है आप वो आपका डिस्पैच हो चुका है, ठीक है। और इसके नीचे आएंगे तो डिस्पैच डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि डिस्पैच डिटेल्स में आप देखेंगे तो डिस्पैच डेट जो इसमें दिखा रहा है वो कितनी दिखा रहा है, तेईस बारह, जो भी जो भी आपकी डिस्पैच डेट होगी वो यहाँ पे शो करेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये भी लिखा है कि डिस्पैच जो हुआ है वो किसके माध्यम से हुआ है, डिस्पैच थ्रू पोस्टल सर्विस, ठीक है, पोस्ट ऑफिस के द्वारा इसको डिस्पैच किया गया है। उसके बाद और आगे चलेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आप इसका ट्रैकिंग नंबर भी देख सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप इसका ट्रैकिंग नंबर ये है ई यू अड़तीस जो भी है, ये आप इसको यहाँ से कॉपी करके, ठीक है, आप इसको डायरेक्टली वहाँ से सर्च कर सकते हो कि मेरा जो भी वो है कहाँ पहुँचा है कहाँ नहीं पहुँचा है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप अपनी डीएल के डिस्पैच की जो भी जानकारी होती है वो यहाँ से प्राप्त कर सकते हो। अ, अगर मैं चाहूँगा तो आपको सर्च करके भी दिखा दूंगा, लेकिन आपको कुछ नहीं करना है, आपको इस नंबर को कॉपी यहाँ से कर लेना है। इस नंबर को कॉपी कर लीजिए, नोट कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप स्पीड पोस्ट ट्रैक डालेंगे, वहाँ पे ट्रैक करेंगे तो वहाँ पे ऑप्शन आता है कि आप अपना ये जो नंबर है ये डाल देंगे। उसके बाद आप कैप्चा डालेंगे, उसके बाद दिखा देगा कि आपका जो आइटम है वो कहाँ से बुक हुआ है और कहाँ के लिए मतलब डिलीवर्ड होना है, ठीक है। तो वहाँ से आप इसका जो भी टाइमिंग है वो आप फिट कर सकते हैं, अपने हिसाब से देख सकते हैं और अनुमान लगा सकते हैं कि कब तक हमारे घर पे स्मार्ट कार्ड आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से आप डिस्पैच की सारी जानकारी इससे प्राप्त कर सकते हैं। अगर इस प्रोसेस में दोस्तों आपको कुछ भी ना समझ में आया हो तो आप मुझे कमेंट में बोल सकते हैं। कोई भी टॉपिक जो कोई भी स्टेप आपको, आपको ना समझ में आया तो मुझे कमेंट में बोल सकते हैं, मैं आपके कमेंट का उत्तर जरूर दूंगा। ओके दोस्त, तो thanks for watching, bye bye दोस्तों।